हेलो फ्रेंड्स मदामों और आप देखने हैं अधानिक बड़ी फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूं कि आप अपने जीमेल अकाउंट से या इमेल से बड़े साइज की फोटो वीडियो किसी दूसरे इमेल पर कैसे भेज सकते हैं अब आप चाहे है आप किसी कंपने में काम करते हैं या आप चोटे मोटे कोई भी अगर यूट्यूबर है जैसे की यूट्यूबर को बड़े यूट्यूबर को वीडियो सेंड करना होता है आपको कोई भी तरह काम हो सकते कि आपको बड़े साइज की फोटो और वीडियो किसी को सेंड करन हैं तो सबसे पहले मैं आपको यहां पर बता दूंजो कि email का यहां पर simply हम किसी को email send करते हैं तो उसमें हम 20 अबी तक की file और फोटो यहां पर use कर सकते हैं लेकिन अगर हम उससे ज्यादा बड़ी फाइल से की 200 यहां तक की बंजी भी में file अगाना हमने send करनी होती है तो उसको कैसे करते हैं यहां पर मैं आपको बताऊंगा तो सबसे पहले सिंप्रिया आपको यहां पर बता देता हूं कि हैं यहां पर वह email होता है जो कि फ्रेंड आपको यहां नौ से central करना है और pioneering आप रिसीब करके उसको यहां पर अपने मुवाईल फोन में या दूसरा वंदा उसको कैसे देएगा बोई बताऊंगा तो फ्रेंड यहां पर मैं अपना इमेल डालता हूं और आपको बताता हूं कि कैसे यहां पर करते हैं और हमें subject के दो फेंड्याय यहां पर स्मंपली जिकलिब करते हैं अगर आपको 20mb तक आपकी फाइल कोई तो यहां मना कर देगा देखें यहां से अगर आप फोटो लगाते हो तो यहां से फोटो लगा सकते हो क्योंकि यहां से कम की होगी तो मैं आपको बता देता हूं जैसे कि हमें अपनी Google Drive का use करना होता है तो यहां से हमने इस पर select करना होता है और फ्रेंड हमने यहां पर Google Drive से select करने के लिए हमने Google Drive पर जो हमने file किसी और बंदे को या किसी को भी send करनी होते है उसको upload करना होता है तो उसको upload कैंसे करते हैं मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ तो friend आप यहाँ पर simply आपको जो भी file आपकी file है जो भी उसको यहाँ से set करेंगे तो friend मैं यहाँ से एक file ले रहा हूँ जैसे कि friend मैं यहाँ से लेता हूँ यह file अपनी तो यह file मेरी लगबख सो MB के around है तो friend इसको आपने हाँ पे upload करना होता पहले Google Drive में तो send करेंगे अब friend आपको यहाँ पे Google Drive account होगा यहाँ पे तो आपको हाँ पे देखने को मिल जाएगा जैसे कि यह है तो friend आपने simply यहाँ से save to drive में क्लिक करना होता है और यहाँ से देखे friend आप यहाँ पे आपको देख जाएगा option और यह देखी कुछ इस तना से मिल जाएगा आपको आप यहाँ से save करेंगे जिस email में आप आपको देखना है तो वो इस email में हाँ पे upload हो जाएगी तो friend मैंने आप लोगों का time बचाने के लिए यहाँ पे कोई भी email ले लिया मतब कि जिसको हमने send करना है अब friend मैं आपको दिखाऊंगा भी कैसे होता है तो simply यहाँ पे मैं discord subject देता हूँ test और यहाँ पे compose email में हमने देखे friend यहाँ पे करना होता है insert from drive अगर हमने 100 MB या बड़ी file की कोई भी वरी file है जैसे कि कितनी भी MB की हो उसको यहाँ से select करना है तो यहाँ से select करते हैं हम drive से तो फ्रेंड आप यहाँ पे में drive खुल जाएगी तो देखे friend यहाँ पे मैंने एक video यहाँ पे कर रही है तो मैं इसको यहाँ से select करने के बाद इसको select कर लेता हूँ अब देखे friend यहाँ पे select हो गई है आप चाहें तो यहाँ पे नीचे कोई भी message दे सकते हैं जिसको आपने send करना है मतलब कि जैसे कि यहाँ पे कोई भी जो आपका email हो उसको तो friend यह जो कि मैंसे send कर रहा हूँ यह मैं ही send कर रहा हूँ यह मैं टेस्टिंग email है और यह मैं खुद का वैसा email है business email तो friend यहाँ से send करता हूँ और आपको यहाँ पे बताता हूँ कि आपको यहाँ पे दो option मिलते हैं जैसे कि अगर आपने किसी बंदे को send कर रहा है जैसे कि कोई भी तो देखिए हाँ पे अभी हो रहा है sending message तो friend आपको यहाँ पे अभी एक और चीज मिलेगी हाँ जैसे कि मैं send करता हूँ तो friend देखिए दो email मिलते हैं हम लोगों तो friend देखिए इहाँ पे इसके बाद दो option आते हैं जैसे कि अगर आपने किसी बंदे को खाली दिखाना है तो वो भी आता है और एक email आता है कि जिसके बास आपका मंदम खाली email send करोगों वो ही देख सकता है तो आप हमाँ से कोई भी select कर सकते हो तो friend देखिए इहां से email आ गया है मेरे पास उपर तो friend यहां पे मैं इसी में अपना login करके दिखा जाता हूँ आपको कैसी इसको open करना होता है तो friend यहां से मैं अपना दूसरा वाले email ले रहा है अब मेरा दूसरा email यहां पे login हो गया है और यहां पर आ रहा है मेकैनिक जो कि मैंने यहां पर किया है मेरे नाम है और यहां पर आपको देखने को मिल गया है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर मेरी फाइल आ रही है भी यहां पर तो यह है वो फाइल जो मैंने यहां पर स्लेक्ट की थी और आप देखें यहा पर देखने को मिल जाएगा यहाप अपने क्लिक करना होगा ट्राइब पर तो फ्रेंड देखिए आप जैसे ड्राइब पर क्लिक होगा है आपको कुछ टाइम लगेगा मंदब कि यहाँ पर इसको अप्लोड करता है कुछ थोड़े देर तक तो साहद एक से दो मिनेट लग सक करना होगा जब आप इस वीडियो तक आये हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक और से जरूर करें और फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दावना बिलकुल ना बोलें मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो में बाबाए